बिठाकर यगि संपन कर लिया जैसे ही यगि संपन हुआ सावित्री जी यगि शाला में पहुँच गई और ब्रम्ह जी के वामागन गायत्री को देखकर क्रोधित हो गई तथा गायत्री की द्वारा ये अधिकारों में अत्तिक्रमन मानते हुए बिनासूच विचार दिये आ सावेश में आकर गायत्री को वन्ष की विनाश का श्राप दे दिया सावित्री जी के द्वारा दिये गए श्राप से गायत्री जी व्याकुल हो गई और रोने लगी और सावित्री जी से अनुनाय विने करने लगी कि मेरा कोई दोश नहीं है और मेरे वन्ष को श्राप से म निर्दोश निश कलंक होने की घोशना करते हुए क्रौद में आकर सावित्री जी श्राप दिया कि है सावित्री जी मैं पुर्नत निर्दोश हो और तुमने बिना परिस्थिति को जाने क्रौद के वश्य भूत होकर मेरे वन्ष की विनाश का मुझे श्राप दिया है जो प्र इत्री जी से क्षमा मांगने लगी तथा कहा कि है गायत्री मेरे मुखारविंद सिक्रोद के वशिभूत चेतन अवस्था में प्रवाहित शब भी मिथ्या नहीं हो सकते हैं इसलिए मैं तुम्हारे वन्ष के वृध्धी का उपाय बताती हैं इस उपाय का पालन करने से तुम शिधी काल तुम्हारे वन्ष जों सिद्धोर रहेगा और प्रतेक वर्ष तुम्हारे वन्ष में निरंतर वृध्धी होगी इस पर गायत्री जिनने भी आवेश में आकर सावित्री जी को दिये गए श्राप के कारण आत्म गलानी प्रकट करते हुए उन्हें श्राप नहीं होगी परंतु पुष्कर नगर में आपको बहुत ही श्रद्धा से पुझा जाएगा उनके इस वारताल आपके पश्चात ब्रम्ह जी ने गायत्री द्वारा यगे संपादन में दिये गए सहयोग से प्रसंध होकर गायत्री जी वर्दान दिया कि है गायत्रे में बह से विकट संकट गुर्हों का तब से गुर्जर समुदाय में सामुहीक रूप से जलाशय की तीर पर पुर्वजों का श्राद्व किया जाता है जिन से छांट कहा जाता है सोजन्य भवरलाल जी गुर्जर बून्दी दूसरा पक्षल भी है कि भारत में एक समाज जैसा भी है जो दी पावली के दिन श्राद और पिंड़दान करता है गुर्जर समाज के लोग कार्ते कम आवस्या के दिन पित्रों का श्राद करते है गुर्जर समाज के बुजूर्गों का कहना है कि गुर्जर समाज राम पुत्रलव की संतान है गुर्जर समाज का मानना है कि श्रीराम ने 14 साल वनवास से आने के बाद पिता दश्रत का श्राद किया था। इसी परंपरा को हम भी आज तक निभाते आ रहे है। तेहें दिपावली के दिन सुबह गुर्जर समाज का कोई भी सदस से घर से बाहर नहीं लिकरता है और पित्रों का श्राद करता है। पित्रों का तरपन भी दिपावली की अमावस्या को ही होता है। नवरात्रा की पशार आने वाले श्राद पक्ष्ट से इनका कोई लेना द उस समय समाज कोई श्राद और पिंडदान नहीं करता दि पावली के दिन सुबह श्राद किया जाता है। सुई शताब्दी तक पुषकर में पूजा के अधिकार भी इनके सुरक्षित थे। सन्यासिय और ब्राम्भनों का एक दल पुषकर स्नान करने के लिए आया। सन्यासिय और ब्राम्भनों को गुर्जरों का ये अधिकार अशेह हुआ और उन्होने पुराने अधिकारियों के के पचास से पचास को उसके गुर्जर मृत को कांतिम संस्कार पुषकर में होता है। उनके अनिक मंदिर आज भी है जै शिदेव, जै गुर्जर जन्वरी जाग्रुकता के लिए। यदि आप गुर्जर समाज का विकास करना चाहते हैं तो ये कविता प्रते गुर्जर तक पहुँचनी चाहिए। इससे सभी रिलेटिव एव गुर्जर भार्ट सेप ग्रूप।